देखिए 3.3 क्या कर रहा है, एक वुमेन है, starts from her home at nine A M, 9 बजे अपने घर से वो चली, ध्यान से समझिएगा क्वेश्चन को, 9 बजे वो अपने घर से चली, walks with speed of 5 kilometre per hour, यानी कि वो कहाँ गई हैं, घर से ऑफिस जा रही हैं। तो पहले, पहले होम टू ऑफिस इसको ले जाते हैं हम, होम से ऑफिस की तरफ इनको ले जाते हैं। टाइम ऑफ स्टार्ट कितना है, टाइम ऑफ स्टार्ट कितने बजे स्टार्ट किया उन्होंने, नाइन ए एम पे स्टार्ट किया। ए एम का फुल फॉर्म क्या होता है, ले ये नहीं मालूम, ए एम पी एम मालूम है, ए एम पी एम बोला था, हम बोल देते हैं।
पीएम का तो पास
फर्स्ट मॉर्निंग, क्या बात है, उनको क्या पूछा, उनको देखिएगा बता रहा हूँ। Anti meridian, pre meridian, meridian होता है। नहीं, मतलब ये देखिए इंग्लिश मीडियम वालों को, नहीं पहले क्या होता है, अरे छोड़ो, सुनिए ध्यान से, छोड़िए। और इन मैडम की स्पीड कितनी है, ऑफिस जा रही है ना, तो ऑफिस जा रही तो प्रैक्टिकली स्पीड कमी होगी, नहीं मतलब जनरली देखा जाए, हम ये क्वेश्चन नहीं पढ़ रहे हैं अभी, कमी होगी। क्या स्पीड है इनकी, 5 किलोमीटर पर आवर, इनकी स्पीड है 5 किलोमीटर पर आवर। और ये कह रहे हैं कि, ए, और इनका ऑफिस जो है वो 2.5 किलोमीटर अवे है, जो डिस्टेंस इनके ऑफिस की है वो है 2.5 किलोमीटर अवे। तो निकाले कितना टाइम लगेगा ऑफिस पहुंचने में, तो टाइम कितना लगेगा इनको पहुंचने में, टाइम, टाइम इज इक्वल टू क्या होता है, डिस्टेंस अपान स्पीड, स्पीड बोले तो 2.5 अपान 5, 0.5 आवर लगेगा, पचम पच्चीस, यानी 0.5 आवर लगेगा, है? यानी कि 9 बजे पहुंचेंगे तो साढ़े आधा घंटा लगेगा, मतलब पाँच किलो ढाई किलोमीटर चलना आधे घंटे पहुंचेगी जाकर के, और धीरे धीरे चलो। अब देखिए क्या, यानी कितने बजे ऑफिस पहुंच गई वो, 9:30 बजे पहुंच गई। चलिए अब क्या करेंगे वो, बैठेंगे बैठेंगे जाकर के, एंड कह रहे हैं कि stays at the office up to 5 P M, यानी 5 पी एम तक ऑफिस में रुकी वो, ठीक है। अब ऑफिस से घर पहुंचना है, ऑफिस से होम में चलना है। टाइम ऑफ स्टार्ट क्या उनका है, कितने बजे चली, टाइम ऑफ स्टार्ट ऑफिस से चलेंगी कितने बजे, 5 पी एम पे चली। प्री मेरिडियन होता है, एंटी मेरिडियन होता है। अब कह रहे हैं कि she returns home at by auto, अब ऑटो से आई हैं, at the speed of 25 kilometre per hour, यानी उनकी जो स्पीड है वो क्या है, अब उनकी कहो ऑटो की कहो, 25 किलोमीटर पर आवर। डिस्टेंस वही रही होगी ना, तो डिस्टेंस वही रहेगी।
2.5 किलोमीटर। तो टाइम मैडम को कितना लगा? डिस्टेंस अपान 25, बोले तो 0.1 आर। 0.1 आर मतलब 0.1 आर मतलब 0.1 आर। कितने मिनट हुए? कितने मिनट हुआ? सिक्स, किससे मल्टीप्लाई करो? सिक्स, यानी सिक्स मिनट होगा ना। 0.1 आर को अगर सेकेंड मिनट में कन्वर्ट करना है तो 60 से मल्टीप्लाई करोगे ना, तो 6 मिनट ही तो आएगा ना। तो ये उनका टाइम है। घर से 9 बजे मैडम निकली, आधा ढाई टू पॉइंट फाइव किलोमीटर चली और कितना टाइम लगाया? 0.5 आवर। और अब 9 जब पहुंच गई 9:30 बजे ऑफिस में रुकी, कब कितने बजे तक? 5 बजे तक। 5 बजे निकली, फिर निकलते वक्त ऑटो में बैठ गई और इनकम हो गई हो कुछ ऑफिस में, जिस डिपार्टमेंट में भी काम करते, लेख वेखपाल हो गई। मास्टरों को तो कोई मतलब नहीं, मास्टर तो बेचारा <laughs> पैदल ही आएगा, ठीक है। और बाद में वो ऑटो से निकली और वही दूरी 6 मिनट में आ गई घर, ठीक है। अब आपसे क्वेश्चन ये कह रहे हैं कि choose the suitable scale and plot the X T graph for her motion. उसके मोशन के लिए एक्स टी ग्राफ बनाना है। देखो ग्राफ बनाने के लिए हम यहाँ पर चुन लेते हैं, सुनिए ध्यान से। ये टाइम चुनना है और ये डिस्टेंस चुनना है, ज़रा समझिएगा। उसको यहाँ से चलाइए मैडम जी को, ठीक है। कितने बजे? नाइन ए एम पे चलाइए और कितने बजे पहुँचा दीजिए आप? ये दस ए एम है, ठीक है। ये होते होते ये पाँच पी एम है। अब इसको आपने स्केल में दिखा दोगे, 10 11 12 13 14 पूरा 5 तक दिखा दोगे, ठीक है। 10 11 12 1 2 3 4, चलिए 5, ठीक है। 10 11 12 1 2 3 4 5 और यहाँ 6। अब देखिए यानी कि स-, और ये दूरी है, ऑफिस दूरी कितनी उनकी है? 2.5 किलोमीटर, ठीक है। अब देखिए वो ऐसे पहुंची होंगी ना, यहाँ से यहाँ पहुंचेंगी ना, ये पहुंच गई। कितने बजे पहुंची? ये 9:30 बजे पहुंच गई। अब वहां से वापस 9 बजे, देखो कहाँ पे हैं इसमें, ऑफिस में। कब तक रहेंगी? ये 5 बजे तक स्टे रही, कोई दूरी नहीं है, ठीक। यानी ये 5 बजे हुआ, नहीं समझे। अब उनको लौट के आना है घर, कहाँ से गई थी? इधर देखिए ये 0 है ना, तो अल्टीमेटली यहीं आना है, यहाँ मतलब इस लाइन पे आना है, यहाँ पर एक्स जीरो हो जाएगा ना। तो कितने बजे आएंगी? पाँच बजकर छः मिनट पे। तो यानी कि ये टाइमिंग ये लौट के यहाँ आएंगी, यहाँ पे आएंगी पाँच पी एम। क्या लिखा जाएगा? 5.1 लिख दें यार, क्या दिक्कत है, 5.1 आर लिख दें। ये थोड़ा दूरी कम कर दीजिएगा, आधा है, 6 थोड़ा दूर बना दीजिएगा। तो डायग्राम समझ में आया कि नहीं आया? तो यही आपसे कह रहे हैं, यानी ये इनका होम है, ये इस, इस लाइन पे होम है और ये यहाँ पर ऑफिस है।
तो यही आपसे कह रहे थे कि आप इसका एक्स टी ग्राफ बना के समझाओ, ठीक है। राइटिंग थोड़ा गंदी है, समझ लीजिएगा, ये थोड़ा कुछ ज़्यादा गंदी हो गई, यहाँ पर घिनापन कर दिया। 5.1 या 5 घंटा पाँच बजकर छः मिनट।